नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे इस चैनल Dhoop Dhunuchi Aarti में। दोस्तों ये आज का हमारा ये जो विषय है ये मैंने बहुत पहले, जब मैंने पहले पहले चैनल शुरू किया था तो उस एक 1.5 साल में शायद जो पहली diwali थी या फिर दूसरी diwali हमारे चैनल की, तो उसमें मैंने इस विषय को बताया था। पर ये विषय अभी जो है मैं देख रहा हूँ बहुत जन जो है इस विषय को लेकर मुझे बहुत सारे सवाल कर रहे हैं, तो इसीलिए ये वाला वीडियो मैं थोड़ा अलग तरीके से मतलब इस विषय के ऊपर जो है थोड़ा एक दूसरा वीडियो बनाना भी ज़रूरी है ऐसा मुझे लगा, तो इसीलिए जो है ये वीडियो मैं बना रहा हूँ। तो वो ये है कि दीपावली का जो दिन होता है उस दिन हम माता लक्ष्मी के पूजन जो है विशेष रूप से दीपक से ही करते हैं। दीपावली का जो दिन होता है उस दिन जो है माँ की पूजा का मूल विषय अगर देखा जाए तो दीपक ही है। दीप लक्ष्मी पूजन हमारे इस तरफ जो है पूर्वी भारत तथा बंगाल में इस दिन को दीपान्विता कहा जाता है। दीपान्विता lakshmi puja यानी कि दीप रूप में माता लक्ष्मी के पूजन। दीपावली का मुख्य विषय ही है दीप रूप में जो है मतलब दीप से दीप रूप में माँ की पूजन, मतलब ज्योति रूप में भी कई जगह पर जो है माँ की पूजा जो है ज्योति रूप में किए जाते हैं। कई सारे पुराने परंपरा आती है जहाँ पर धूपाग्नि या होमाग्नि प्रज्वलन करते हुए लक्ष्मी नामाग्नि उनका करते हुए जो है उनका पूजन किया जाता है मूल रूप से। और जिनके जो दीपक आदि का कई भी ऐसे विधान हैं जहाँ पर लक्ष्मी नारायण एक तेल के दीपक एक घी के दीपक ऐसे प्रज्वलन किए जाते हैं। और दक्षिण में भी ये नियम है, पर दक्षिण में ये शायद दीपावली पर नहीं करते हैं, वो लोग कार्तिक पूर्णिमा पर ये नियम करते हैं जहाँ तक मैंने देखा है। तो दीपावली का दिन जो है वो माता लक्ष्मी के दिन है और माँ के उस दिन दीप रूप में ही पूजन, मतलब दीपों से पूजन, दीप रूप में से ज़्यादा, क्योंकि हम साकार रूप में माँ की पूजन करते हैं अभी, तो दीपों से माँ की पूजन जो है वो एक विशेष विषय है। तो दीपों से जब हम पूजन माँ की करेंगे तो इस विषय का हमें ध्यान विशेष रूप से रखना है कि दीपावली के दिन जो है दीपमाला यानी कि एक से अधिक दीपमाला से ही माँ की हम पूजा करें। जब हम निवेदन कर रहे हैं, उपचार विधि आदि में निवेदन कर रहे हैं, Aarti कर रहे हैं, कुछ भी कर रहे हैं, दीप का जब हम निवेदन कर रहे हैं तो वो दीपमाला से हो, तब वो एक दीप से हम ना करें। जैसे आप देख रहे हैं माता लक्ष्मी के फोटो को मैंने दोनों तरफ जो है ये दीप रखे हैं, ये एक दीपक है।
ये जो है ये एक दीपक है। ये दो एक दीपक आप जो है माँ के दोनों तरफ जला कर रखिए, कोई समस्या उसमें नहीं है। पर जो निवेदन आप करेंगे, जब आप सुप्रकाश महादीप सर्वतस्तिमिरापह सवज्यभ्यंतर ज्योतिर्दीपोयं प्रतिगृह्यतम, इस प्रकार से जब जो है आप माँ को निवेदन करेंगे, चाहे आप जो है उपचार विधि में हो, चाहे आप Aarti में हो, या फिर दूसरे जैसे 21 दीपक आदि, वो भी 21 या 28 दीपक भी दिए जाते हैं, तो वो भी आप जो है वो तो दीपावली के विशेष दीप रूप में दिए ही जाते हैं, दीप प्रज्वलन रूप में। साथ में जब हम जो है धूप दीप निवेदन, गंध पुष्प धूप दीप से पूजन, पंचोपचार भी जब हम पूजन कर रहे हैं, तो उसमें भी आप दीपमाला 5 या 7 बाती के ऐसे हो, या फिर एक थाली में आप जो है 5 या 7 बाती 7 दीपक जो है आप सजा लीजिए, मिट्टी के ही हो, कोई समस्या नहीं है उसमें। तो उसमें सजाकर जो है आप माता लक्ष्मी के निवेदन करिए, आप Aarti करिए। तो माँ के जब भी आप पूजन जो है दीपावली के दिन कर रहे हैं माता लक्ष्मी के, तो उसमें दीपमाला से करने की अवश्य चेष्टा करें। ये विषय जो है ध्यान रखें कि दीपावली के दिन lakshmi puja जो है दीपमाला से करनी चाहिए। दीपावली के जितने भी आप दीप निवेदन आदि करेंगे, वो आप दीपावली के दिन माँ के आप जितने भी आप दीप निवेदन आदि करेंगे वो दीपमाला से करिए। वो एक दीपक यानी कि एक दीपक से ना करें, आप दीपमालाओं से करिए। एक दीपक आप माँ के दोनों तरफ प्रज्वलन करके रखें, या फिर जैसे कि कई लोग रात भर के लिए रखते हैं, कई साक्षी दीपक या फिर दूसरे दूसरे कई प्रकार के, मतलब आप ऐसे बहुत सारे एक दीपक जो है माँ के सामने आप प्रज्वलन करके रख ही सकते हैं। दीपावली का दिवस है, पर जब निवेदन आप कर रहे हैं, तो एक दीपक जो है वो निवेदन ना करें। दीप प्रज्वलन और दीप निवेदन में अंतर जो होता है दोस्तों, कि जो हम भगवान के सामने प्रज्वलित करके हम जो है दीप जलाकर रख रहे हैं वो दीप प्रज्वलित दीपक होता है, और निवेदन मंत्र आदि के साथ विधि के साथ जो है जो हम निवेदन कर रहे हैं वो निवेदन के दीपक होता है। तो आप दीप केवल माँ के सामने आप प्रज्वलित कर रहे हैं तो उसमें जो है आप इस प्रकार से एक दीपक जो है माँ के आप दोनों तरफ रख सकते हैं, या फिर जो है जैसे आपको रखना चाहिए। मैं दोनों तरफ रखना मुझे काफ़ी पसंद है, माँ के दोनों तरफ जो रखना, ये जो है ना हमारी पुरानी परंपरा है। पुराने समय में तो लाइट आदि नहीं होते थे, तो इस प्रकार से दोनों तरफ दीपक होते थे, तो दीप के जो है प्रकाश से ही लक्ष्मी नारायण के या फिर कोई भी पूजा में देवी देवताओं के जो है दर्शन होते थे।
तो इस प्रकार से आप ऐसे एक दीप जो है माँ के आप दोनों तरफ रख सकते हैं। पर निवेदन जब आप कर रहे हैं तो आप इससे ना करें। जब आप निवेदन कर रहे हैं तब आप ऐसे आप जो है सप्त दीपक से, पंच दीपक से जो है आप निवेदन करिए। ये विषय जो है बस थोड़ा सा आपको ध्यान रखना है कि निवेदन जब हम कर रहे हैं माता लक्ष्मी को, जब भी हम दीप निवेदन करेंगे तो दीप निवेदन हमेशा जो है दीपमाला से होनी चाहिए, ना कि एक दीपक से। दीपावली के दिन पूजा का ये एक विशेष विषय है जो कि बहुत सारे लोग नहीं जानते, नहीं पालन करते। और सेम नियम काली पूजा में भी लागू होता है। अगर कोई काली पूजा अभी कर रहे हैं या फिर आप दीपावली के दिन कोई विशेष कोई अपने इष्ट देवी देवताओं की पूजन करते हैं, कोई जानकी रघुनाथ की पूजन करते हैं, कोई जो है अपने इष्ट देवी कुल देवियों की पूजा, कुल देवी देवताओं की पूजा करते हैं, तो जिनके भी आप पूजन करिए, जिनके भी आप पूजन करिए उनके पूजा में जो है काली पूजा करिए या जिनके भी आप पूजन करिए उनके पूजा में आप जब भी विशेष रूप में पूजन कर रहे हैं तो वहाँ पर जो है दोस्तों आप एक दीपक उस दिन निवेदन ना करते हुए दीपमाला निवेदन करिए। माता लक्ष्मी को तो अवश्य रूप से दीपमाला ही निवेदन करिए पूजा में, उपचार विधि में, Aarti आदि विधि में जो है। साथ ही आप अगर कोई विशेष पूजन आदि कर रहे हैं या फिर जो लोग निशा का मतलब रात्रि में काली का पूजन भी कर रहे हैं प्रदोष में, दीपावली का ये एक विषय है प्रदोष lakshmi puja और रात्रि में जो है काली का पूजन, दोनों ही महालक्ष्मी रूप ही है। ये जो श्यामा काली माँ है वो जो है महालक्ष्मी रूप ही है। तो अगर आप केवल lakshmi puja करते हैं तो भी आपको समान फल ही मिलता है, केवल काली पूजा करने से भी समान फल ही मिलता है। और जो दोनों करते हैं वो तो बहुत ही अच्छी बात है अगर कर पाते हैं। पर विषय यहाँ पर यह है कि इस दिन दीप निवेदन में हमेशा दीपमाला निवेदन होगा, ना कि एक दीप। तो ये विषय मुझे लगता है आप लोगों को समझ में आ गया है। तो इस बारे में अगर आप लोगों का और कोई सवाल आदि है तो मुझे कमेंट्स करके या मेल करके बोल सकते हैं। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।